हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम शुरू करते हैं आपका chapter introduction to 3D geometry. और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो अभी तक आपने पढ़ा है वो आपने 2D Geometry पढ़ा है। एक प्लेन के अंदर जो ज्योमेट्री को हम प्लेन ज्योमेट्री भी कहते थे, वहाँ पर दो एक्सिस होती थी, एक्स और वाई। लेकिन यहाँ 3D Geometry है, इसमें आप थ्री एक्सिस के साथ डील करेंगे, X, Y and Z axis. तो इसको स्पेस ज्योमेट्री भी कहते हैं और हम 3D Geometry भी कहते हैं। तो मैं आपको बताऊं यहाँ पर कि जब हम 2D Geometry करते थे तो वहाँ पे आप लोगों को किससे दो चार होना पड़ता था? क्वाड्रेंट से। और कितने क्वाड्रेंट होते थे वहाँ पर? फोर क्वाड्रेंट। लेकिन अभी हम क्या पढ़ रहे हैं? 3D। इस केस में आपको क्या देखना पड़ेगा, यहाँ ऑक्टेंट्स होंगे। और नंबर ऑफ ऑक्टेंट्स कितने होते हैं? एट होते हैं। तो एट ऑक्टेंट में आपको याद हो तो हम बोलते थे पहला जो क्वाड्रेंट उसमें दोनों आपके कोऑर्डिनेट एब्सिस एंड ऑर्डिनेट जो हमारे प्लस प्लस आते थे। सेकंड वाले में एक्स की वैल्यू नेगेटिव, वाई की पॉजिटिव होती थी। थर्ड वाले में क्या होता था, थोड़ा याद करें, एक्स और वाई दोनों नेगेटिव होते थे। और फोर्थ वाले में एक्स की वैल्यू पॉजिटिव, वाई की वैल्यू नेगेटिव होती थी। ठीक है, आपको आज भी याद है, अच्छे से याद है। अब हम इसी तरह से आपके ऑक्टेंट क्लियर कराते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि अभी हम 3D स्टार्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप सॉलिड की हेल्प करेंगे। तो देखिए मेरे पास यहाँ पर फोर बुक्स हैं। वन बुक ये रही, वन बुक ये रही, इन्हें मैं रख देता हूँ। फिर ये देखिए, वन बुक ये रही, वन बुक ये रही, ये सॉलिड है। अब मैं किसी एक बुक को उठाता हूँ, ज़रा ध्यान से देखिए, इसका लेंथ देखिए कितना है, इसे मैं ए मान लेता हूँ। लेंथ कितना है ए, और ब्रेड्थ कितना है बी, और हाइट कितना है सी। ध्यान रखें, ए लेंथ ए, ब्रेड्थ बी और हाइट सी। अब मैं इसको कुछ ऐसे रखूँगा कि जो लेंथ है ये एक्स एक्सिस में हो, ब्रेड्थ हमारी वाई एक्सिस में हो, और जो इसकी हाइट होगी वो जेड एक्सिस में होगी, क्योंकि तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं। देखो ध्यान से, एक्स और वाई भी परपेंडिकुलर हैं, एक्स और जेड भी परपेंडिकुलर। यहाँ देखो एक्स ये रही और जेड ये रही, और यहाँ देखें तो वाई और जेड भी परपेंडिकुलर है। तो मैं इसको ऐसे रखता हूँ, यहाँ पर ये बुक जो है इसकी ये जो अपर वाली एज है, इस वाली बुक की भी अपर वाली एज किसकी लेंथ की, इन दोनों को मैं जब ऐसे मिला के रखूँगा तो ये एक्स एक्सिस हो जाएगी। और ये बुक की जो ये वाली अपर विड्थ वाली एज है और ये विड्थ वाली अपर एज, जब मैं इसको ऐसे मिला रहा हूँ तो ये आपकी वाई एक्सिस होगी। ध्यान रखेंगे। इसी तरह से ये वाले बुक के लिए ये दोनों एज एक्स एक्सिस पे आएंगी और ये दोनों एज वाई एक्सिस पे। अब बात यहाँ पर एक्स और वाई एक्सिस तो क्लियर हो गई। अब बात आती है आपकी जेड एक्सिस की। जेड एक्सिस कहाँ है तो मैं बताता हूँ। जेड एक्सिस को समझने से पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे अच्छा मौका है समझाने का। ये यहाँ पर ओरिजिन है, ये जो ये पॉइंट है अभी देखिए, यानी इन फोर बुक्स का ये जो एक कॉमन एज है यहाँ पर ऊपर वाला ये कॉर्नर, तो इस वर्टिक्स को हम क्या कहेंगे, ओरिजिन कहेंगे। इसके साथ में ध्यान से देखिए, जब हम इधर जाएंगे तो एक्स पॉजिटिव होगा, इधर जाएंगे तो एक्स नेगेटिव होगा। आपकी तरफ जाएंगे यहाँ पर देखिए ऐसे तो वाई पॉजिटिव होगा और मेरी तरफ को वाई नेगेटिव होगा। यहाँ से ऊपर जाएंगे तो जेड पॉजिटिव होगा और नीचे जाएंगे तो जेड नेगेटिव होगा। करेक्ट है। तो ये बुक की जो थिकनेस है वो ऊपर जाने की बजाय नीचे जा रही है, यानी ये जो ये कोऑर्डिनेट होगा नीचे वाला, ये नेगेटिव में चला जाएगा। ध्यान देंगे, मैं आपको बता दूं जेड एक्सिस ढूंढ रहे हैं हम लोग, तो जो मेरा ये मार्कर है इसको मैं यहाँ रखता हूँ अपने पेन को, और ये आपका जेड एक्सिस। क्लियर। तो एक्स एक्सिस कहाँ है, ये वाली लाइन। वाई एक्सिस कहाँ है, ये वाली लाइन, ठीक है, ये वाली लाइन। और जेड एक्सिस कहाँ है, ये वाली। कहाँ से जा रही है, ओरिजिन से। जो पेन का पार्ट मेरा ये बुक के साथ बुक के अंदर चला गया, ये आपका नेगेटिव है, और जो ऊपर आपको दिखाई दे रहा है ये पॉजिटिव है। जहां से आपको पेन दिखाई देना शुरू हुआ यहाँ जीरो है, तो ये आपका क्या हुआ, ओरिजिन। क्लियर। चलिए अब मैं, ये तो चार ही ऑक्टेंट हुए, तो फोर ऑक्टेंट और ला रहा हूँ। एक ऑक्टेंट देखो ये और एक्स्ट्रा ये रहा, एक ऑक्टेंट और एक्स्ट्रा ये रहा, एक ऑक्टेंट और एक्स्ट्रा मैं यहाँ लाता हूँ, ये यहाँ आ जाएगा, और एक ऑक्टेंट और मैं यहाँ ले आता हूँ। क्लियर है। तो अभी हमारे पास फोर एंड फोर एट ऑक्टेंट हो गए। ये जो ये वाला ऑक्टेंट है इसको हम फर्स्ट ऑक्टेंट बोलते हैं। अब मैं कैसे चल रहा हूँ, देखो यहाँ से कैसे चल रहा हूँ, ध्यान देंगे आप लोग। मैं कैसे चल रहा हूँ, यहाँ पर क्लॉकवाइज चल रहा हूँ। ये जो सेकंड ऑक्टेंट, ये वाला ऑक्टेंट आपका, ये मैं हिला के दिखाता हूँ, ये सेकंड ऑक्टेंट है, ये आपका थर्ड ऑक्टेंट और ये आपका फोर्थ ऑक्टेंट। क्लियर। अब इन्हें मैं चारों को अलग हटा देता हूँ, ध्यान दें। तो अभी आप यहाँ देखेंगे, इनको हटाने के बाद में जो ये ऑक्टेंट है ये वाला, ये आपका फिफ्थ ऑक्टेंट है, ये आपका सिक्स्थ ऑक्टेंट है, ये हमारा सेवन्थ ऑक्टेंट है, और जो लास्ट है जो इस बुक के नीचे ये वाला ये है, ये हमारा एट्थ ऑक्टेंट है। क्लियर स्टूडेंट? तो अभी आप थोड़ा ध्यान देंगे, ये फिर से मैं ऑक्टेंट को सेट करता हूँ।
अभी आप देखें यहाँ पर फर्स्ट ऑक्टेंट की बात करते हैं, ये वाला ऑक्टेंट मैंने आपको बताया था हर एक बुक के लिए जो लेंथ है वो ए है, ब्रिड्थ हमारी बी है और जो हाइट है वो सी है। आप मुझे बता सकते हैं इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? सबसे पहले मुझे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट बताओ। यहाँ पे एक्स जीरो होगा, वाई जीरो होगा और सी की वैल्यू पॉजिटिव। यदि मैं इसको सबको थोड़ा पीछे हटा के इस पॉइंट के पूछूं, जहाँ से पेन हमारा दिखना शुरू होता है ये वाला, इसका पॉइंट का क्या होगा कोऑर्डिनेट? ये नीचे वाला, यहाँ पर ये बीच में जो है जीरो जीरो जीरो। आप क्या करेंगे, हम सिर्फ जेड एक्सिस पे मूव हो रहे हैं, बाकी किधर भी नहीं जाएंगे। तो कहाँ आ गए हम लोग? देखो हम इस पॉइंट पर आ गए। इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, जहाँ पर ये वाले बुक का ये वाला एज है, ये होगा जीरो जीरो सी, करेक्ट। अब यहाँ पे देखिए इसका क्या होगा, ये होगा आपका जीरो बी और सी, बिल्कुल ठीक। आइए इस वाले बुक का ये ऑक्टेंट देखते हैं, ये वाला कॉर्नर कॉर्नर देखते हैं, कितना होगा इसका वैल्यू, इसके कोऑर्डिनेट बताइए मेरे को। तो ये होगा ए बी सी, यहाँ बताइए इसका क्या होगा, ये होगा आपका minus A minus A B C. यहाँ बताइए इसका क्या होगा, ये वाला, इसके लिए होगा minus A minus B C, और इसके लिए क्या होगा, यहाँ होगा, यहाँ पर ये होगा ए माइनस बी सी। यदि मैं साइन के रेस्पेक्ट में चेक करूं तो इस ऑक्टेंट में यदि कोई भी पॉइंट लाई करेगा पहले ऑक्टेंट में, तो उसका साइन होगा एक्स वाई जेड के ऑर्डर में बोलेंगे हम लोग, positive positive positive. Second octant देखिएगा, नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ऊपर है ये, ऊपर वाली लेयर में पॉजिटिव आएगा जेड एक्सिस। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थर्ड ऑक्टेंट की बात कर रहे हैं, क्या चलेगा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव। और फोर्थ के लिए क्या लेंगे यहाँ पर, इसे देखिए, देखिए यहाँ के लिए ये होगा आपका पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। ये आपके first second third fourth octant हुए। आइए अभी हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा फिफ्थ ऑक्टेंट के बारे में। जो फिफ्थ ऑक्टेंट आपका होगा वो ये वाला होगा। आप मुझे बता सकते हैं इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, ये इस ये वाला पॉइंट, ये ऊपर वाला एज, ये होगा ज़ीरो फिर बी और फिर जीरो। ये क्या होगा? ये होगा आपका जीरो, गलत, सही बोलो, A, A next B next zero, ना ऊपर जा रहे ना नीचे, नीचे वाली एज पकड़ूंगा तो सी माइनस होगा। इधर आ जाइए, यहाँ, यहाँ पर आइए, इसका क्या होगा? ये होगा आपका माइनस ए बी जीरो, इधर minus A minus B zero, यहाँ पर ए पॉजिटिव हुआ, माइनस बी और जीरो। अब मैं नीचे की तरफ चलता हूँ, जरा यहाँ देखिए, ये वाला ये वाला कॉर्नर जो पूछ रहा हूँ, नीचे वाला कॉर्नर ये, तो ये कितना होगा? इसके यहाँ से डायगोनली नीचे वाला कॉर्नर, तो चलिए कितना आएगा ये? ये होगा आपका ए बी माइनस सी, और यहाँ क्या होगा? ये होगा आपका minus A B minus C. इधर क्या होगा? नीचे वाला, नीचे वाले की बात कर रहा हूँ, नीचे वाला, नीचे वाला, ये होगा आपका minus A minus B minus C. ये सेवंथ ऑक्टेंट है, ये फिफ्थ ऑक्टेंट, ये सिक्स्थ ऑक्टेंट, ये सेवंथ ऑक्टेंट। यहाँ पर तीनों के तीनों कोऑर्डिनेट आपके कैसे होते हैं? नेगेटिव होते हैं। फर्स्ट में तीनों पॉजिटिव, उसका डायगोनली अपोजिट सेवंथ, तीनों नेगेटिव। और ये आपका eighth octant, this one is your eighth octant. क्या होगा आपका? ये होगा आपका पॉजिटिव नेगेटिव। यहाँ पे देखो इसका नीचे वाला पॉइंट देखो, यहाँ तक क्लियर हो जाएगा। क्या है इसका कोऑर्डिनेट? ये होगा आपका ए, फिर क्या होगा यहाँ पर माइनस बी और माइनस सी, तो ये होगा पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव। आइए मैं एक बार फिर से आपके eight out of eight octant रख देता हूँ और बस आपसे पूछते हुए मैं इसको उठा लेता हूँ और आप फिर आपका ये क्लियर हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट ऑक्टेंट, और यहाँ पर मुझे आप सिर्फ ऑक्टेंट के साइन बताएंगे। फर्स्ट पहले एक्स फिर वाई फिर जेड, ऑर्डर यही होता है, आपको मालूम है। तो जैसे आपको इससे पहले 2D Geometry थी उसमें एक्स एंड वाई में ऑर्डर एक्स पहले बोलते हैं, पहले एक्स फिर वाई फिर जेड बोलेंगे। तो स्टार्ट, प्लस प्लस प्लस, पहला सेकंड ऑक्टेंट की बात कर रहा हूं, बोलिए माइनस प्लस प्लस, थर्ड बोलिए माइनस माइनस प्लस, फोर्थ वाला प्लस माइनस प्लस, फिफ्थ वाला दोबारा नहीं आएंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये हटा लेता हूं मैं पेन और यहां देखते हैं क्या होगा इसका, प्लस प्लस माइनस। चलिए सिक्स्थ वाला देखते हैं, ये होगा आपका माइनस प्लस माइनस। सेवंथ वाला देखिए, हम्म, कौन बताएगा, चलिए बोलिए, हाँ आपके सबके आंसर तो आ गए होंगे अब तक। क्या होगा? Minus minus minus, all three minus, seventh. और ये आपका एट्थ वाला, प्लस माइनस माइनस। तो स्टूडेंट ये थे आपके eight octant of three D. Hope आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। और अभी हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। आप देखेंगे आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर मुझसे पहले आ रहे होंगे। तो लेट स्टार्ट एक्सरसाइज। तो स्टूडेंट जैसा कि आपको मालूम है कि जो 3D Geometry है इसमें आपके एट ऑक्टेंट होते हैं। तो आइए पहले मैं आपको एट ऑक्टेंट के बारे में यहाँ पर बता दूं कि यदि हम लोग एक 3D स्पेस को हम लोग इस तरह से एट पार्ट में डिवाइड करेंगे, देखिए ध्यान से, तो यहाँ पर आप समझिए ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है और ये आपका जेड एक्सिस। देखिए तो यहाँ पर एट ऑक्टेंट आपको दिखाई दे रहे हैं। जो पहला ऑक्टेंट है यहाँ देखिए, ये एक्स पॉजिटिव होगा, वाई जो बाहर की तरफ आ रहा है देखिए ये पॉजिटिव है और जेड पॉजिटिव। तो देखो यहाँ पर ये पहला ऑक्टेंट जो आपको यहाँ बाहर की तरफ है, जो इस पार्ट से, ये देखो एक वॉल इधर आ रही है आपकी, दूसरा प्लेन आपका इधर ये वॉल की तरफ दिखाई दे रहा है, ये प्लेन है। तो ये जो ये वाला ऑक्टेंट बनेगा पहला, यहाँ पर दिया मैंने, ये प्लस प्लस प्लस, यहाँ पे एक्स वाई जेड तीनों प्लस होंगे। जो दूसरा होगा वो जब ये इसको इस प्लेन के इधर आ जाते हैं, यहाँ देखिए सेकंड वाला, तो ये क्या होगा आपका, यहाँ पर एक्स की वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी, क्योंकि यदि इधर एक्स है तो इधर क्या होगा एक्स डैश, और एक्स डैश होगा तो इधर क्या हो जाएगा, ये रोटेट करता हूँ एक्स डैश। इस तरह आप नीचे देख सकते हैं ये आपका जेड डैश, और इसके लिए आप बाहर वहाँ देख सकते हैं दूसरी तरफ, इधर से कहीं निकलेगा, और ये क्या होगा आपका वाई डैश। तो जरा देखें यहाँ पर एक्स नेगेटिव होगा, वाई पॉजिटिव होगा, वाई हमारे यहाँ पे है, वाई हमारा पॉजिटिव होगा और जेड हमारा ऊपर पॉजिटिव होगा। तो ये माइनस प्लस प्लस। थर्ड वाला देखिए, ये ठीक इसके पीछे वाला, यहाँ इसके पीछे, तो ये, ये इसके पीछे यहाँ ये बन रहा है। तो ये क्या होगा यहाँ पर एक्स की वैल्यू नेगेटिव, वाई की वैल्यू उधर नेगेटिव और ये जेड की वैल्यू पॉजिटिव। फोर्थ क्वाड्रेंट देखिए, यहाँ पर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव, वाई की वैल्यू ऊपर, वाई की वैल्यू यहाँ पर है, वाई की वैल्यू तो उधर कैसे जाएगी नेगेटिव, और जेड आपका पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। चलिए फिफ्थ फिफ्थ ऑक्टेंट को देखते हैं। फिफ्थ ऑक्टेंट आपका यहाँ पर है, इसके लिए क्या होगा, एक्स की वैल्यू पॉजिटिव, वाई की वैल्यू पॉजिटिव, जेड आपका नीचे चला गया, तो ये आपका देखिए इधर है जेड, डायरेक्शन देखो ये आपका इधर, तो नेगेटिव। और अभी आपका सिक्स्थ ऑक्टेंट देखिए, यहाँ पर एक्स की वैल्यू नेगेटिव, क्योंकि हम ओरिजिन है ये आपका, ओरिजिन से इधर आ रहे हैं, और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा वाई पॉजिटिव, तो देखो ये नेगेटिव कॉमा पॉजिटिव कॉमा, और ये क्या होगा आपका जेड की वैल्यू नेगेटिव।
जो सेवेंथ ऑक्टेंट है वो कंप्लीटली इसके पीछे हिडन है, बिल्कुल दिखाई नहीं देगा आपको इसके ठीक पीछे, क्योंकि जैसे आपको यहाँ पर फर्स्ट वाला एकदम क्लियर है, यहाँ पर आपको तीनों प्लेन देख रहे हैं, देखो आपको ये वाला, ये वाला, ये वाला तीनों प्लेन ऐसे उसके तीनों गायब हैं। तो वहाँ पर क्या होगा आपका एक्स की वैल्यू देखिए, इमेजिन करो उसके पीछे क्या होगा, ये, ये वाला थर्ड है, थर्ड के नीचे वाला है वो ठीक, तो यहाँ पे एक्स नेगेटिव, फिर उधर जाएगा तो वाई नेगेटिव और नीचे जा रहा है तो जेड। तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा है उसका, तो सेवन्थ वाले के लिए तो नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव। और जो एट्थ वाला है वो कहाँ होगा, एट्थ वाला इसके पीछे कहाँ है, ये इधर यहाँ पे, तो एक एक्स क्या होगा आपका पॉजिटिव, वाई कैसा होगा आपका, इधर पॉजिटिव है तो उधर नेगेटिव, और जेड की वैल्यू ऊपर पॉजिटिव, ये नीचे वाला है तो कैसा होगा नेगेटिव। तो इस तरह से स्टूडेंट आपके ऑल एट ऑक्टेंट के लिए हमने साइन बताए। और अभी हम स्टार्ट करते हैं आपकी एक्सरसाइज 12.1। और देखिए यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है a point is on X axis, ये एक्स एक्सिस के ऊपर है, what are the Y coordinate and Z coordinate. देखिए यहाँ पर एक्स एक्सिस के ऊपर है, यदि एक्स एक्सिस के ऊपर कहीं भी कोई एक पॉइंट में मान लूँ, यहाँ है मान लीजिए, देखिए तो वाई की वैल्यू देखिए पहले, वाई ना तो यदि इससे आगे आते हैं हम लोग तो वाई पॉजिटिव, उधर जाते तो नेगेटिव, ये तो इसी एक्सिस के ऊपर ही है तो वाई की वैल्यू होगी जीरो। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू होगी, एक्स वन नाम देता हूँ चलिए, वाई की वैल्यू होगी जीरो। और जेड के लिए देखिए यदि ये इस एक्सिस के ऊपर जाता तो आपका देखो यहाँ पर सामने दिख रहा है, इससे ऊपर जाता तो जेड पॉजिटिव, नीचे जेड डैश है ये नेगेटिव होता, लेकिन ये इसी के ऊपर है तो ये वैल्यू भी आपकी जीरो। इसका मतलब वाई एंड जेड कोऑर्डिनेट्स कैसे होंगे, आर जीरो। और जैसे कि आपसे पूछा है सेकंड क्वेश्चन में, देखिए यहाँ उन्होंने पूछा है कि a point in a X Z plane what can you say about its Y coordinate. तो एक्स जेड प्लेन है यहाँ पर, देखिए मैं बताता हूँ आपको, ये एक्स है और ये आपका जेड, यानी कि ये जो रेड वाला, जो रेड वाला प्लेन है, देखो ये एक्स जेड प्लेन है, यहाँ पर आपके एक्स डायरेक्शन में है और जेड डायरेक्शन में है, यानी कि ये जो आपका बोर्ड है ये एक्स जेड प्लेन है। देखो तो यहाँ पर वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा, तो यदि इससे आगे आएगा हवा में ऐसे तो वाई पॉजिटिव, और यदि पीछे जाएगा तो वाई नेगेटिव। तो यहाँ पर तो ये एक्स जेड प्लेन के ऊपर है तो ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव, तो ये कैसा होगा, इसमें X one Y one, X one Y one की वैल्यू तो होगी, एक्स वन वाई वन की वैल्यू नहीं होगी, एक्स वन होगा और जेड वन होगा, कोई वैल्यू सर्टन होगी यहाँ पर, और ये वैल्यू आपकी जीरो आएगी, यानी कि जो जेड कोऑर्डिनेट है क्या होगा, वो जीरो आएगा। अभी थर्ड क्वेश्चन देखिए, उन्होंने बताया name the octant in which the following point lie. तो यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन थ्री में पॉइंट दिया है और आपको बताना है कि ये किस ऑक्टेंट में लाई करता है? तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री और देखो मैं नाम लिखता हूँ, ये वन टू थ्री चलिए ऑक्टेंट बताइए। फिर फोर माइनस टू थ्री फिर नेक्स्ट आएगा आपका four minus two minus five फिर नेक्स्ट दिया है आपका फोर टू माइनस फाइव फिर दिया है आपको minus four two minus five next होगा आपका माइनस फोर टू फाइव और फिर है आपका minus three minus one six और last one is two minus four minus seven. तो देखिए ऑर्डर में पहले एक्स होता है, फिर वाई होता है, फिर जेड होता है। चलिए ऑक्टेंट का नाम बताना आपको। तीनों पॉजिटिव हैं, फर्स्ट ऑक्टेंट, तीनों पॉजिटिव आपका फर्स्ट ऑक्टेंट। फिर plus minus plus, plus minus plus कहाँ है? देखो यहाँ पे मिलेगा आपको प्लस माइनस प्लस, ये रहा देखो प्लस माइनस प्लस, कौन सा है आपका? फोर्थ ऑक्टेंट। फिर प्लस माइनस माइनस, और जब आप प्लस माइनस माइनस चलेंगे तो पहले तो उधर देखिए, उधर मिलेगा आपका, तो plus minus minus eighth octant. और नेक्स्ट में देखिए ये plus plus minus, plus plus minus यानी एक्स पॉइंट प्लस है तो प्लस प्लस माइनस, ये कौन सा आपका देखिए फिफ्थ ऑक्टेंट। और फिर आप देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट में माइनस प्लस माइनस, तो माइनस प्लस माइनस किसमें आता है देखो यहाँ पर आपका सिक्स्थ ऑक्टेंट। नेक्स्ट होगा आपका माइनस प्लस प्लस, और माइनस का मतलब है इधर आ जाएँगे और प्लस का मतलब ऊपर जाएँगे, माइनस प्लस प्लस, तो ये आपका कहाँ आ रहा है देखो, ये आपका सेकंड ऑक्टेंट, तो ये सेकंड ऑक्टेंट होगा। और फिर माइनस माइनस प्लस, और माइनस माइनस प्लस आपका थर्ड ऑक्टेंट आपके सामने है देखो। And last one is a plus minus minus, और प्लस माइनस माइनस, ये कौन सा हुआ आपका एट्थ ऑक्टेंट। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। और अभी हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो फोर्थ क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर क्या पूछा है आपसे, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर दिया उन्होंने fill in the blank. First part देखिए क्या दिया है उन्होंने, बोला है X axis and Y axis taken together determine as a plane known as X और वाई एक्सिस। देखिए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से जो प्लेन बनेगा तो ये एक्स वाई प्लेन बनेगा, क्या कहेंगे इसको, capital X capital Y, X Y plane. तो ये आपका एक्स वाई प्लेन हुआ। और फिर इसके बाद देखेंगे तो सेकंड पार्ट में उन्होंने पूछा है the coordinate of the point in X Y plane are of the form, तो ये कहीं एक्स वन की वैल्यू आएगी, फिर वाई वन की वैल्यू आएगी, जेड की हमेशा जीरो रहेगी, इस फॉर्म में आएगा। और फिर coordinate plane, coordinate plane divide the space into, एक जो कोऑर्डिनेट प्लेन्स होते हैं ये स्पेस को कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, ये मैंने स्टार्ट में बताया था आपको, जो क्लास स्टार्ट की थी। तो कोऑर्डिनेट प्लेन्स एक्स, कौन सा ये वाला प्लेन, ये वाला आपका एक्स और इसके साथ में कौन सा ये वाई प्लेन, और ये कौन सा होगा जो ये आपको ब्लू कलर से दिखा हुआ है, ये होगा आपका कितना, ये वाई है और ये जेड, वाई जेड प्लेन। और जो रेड कलर में आपके सामने है ये क्या है आपका, ये आपका एक्स और ऊपर जेड, एक्स जेड प्लेन। तो यहाँ पर देखेंगे कितने ऑक्टेंट बन जाएंगे यहाँ पर, तो total number of octant are eight. तो एट ऑक्टेंट में डिवाइड करता है कोई भी स्पेस को, क्या, ऑल थ्री प्लेन्स। तो आप देखेंगे ये आपका एक्सरसाइज 12.1 था। होप आपने एंजॉय किया होगा। Take care.